तो हेलो गाईज आप सबका बहुत-बहुत स्वागत है आज के इस नए ब्लॉग में गाईज आज का वीडियो पहला ब्लॉग होने वाला है तो अगर कोई भी दिक्कत हो तो गाईज थोड़ा सा एड़ेस्ट कर लिजेगा और आपके भाई को सब्सक्राइब करना ना भूलि सब्सक्राइब करेंगे गाईज बहुत ही बहतरीन सीन है तो ठीक है चलिए तो गाईज अमीद भाई चला रहे हैं साइकील और मैं भूंबैठा रास्ते में बने रहे हैं गाईज देखिए चचा हम लोग से स्पीड जा रहे हैं और यह पैंडिल मारते हुए हम पीचल रहे आगे पीछे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है गाईज पीचे रह चुके हैं गाईज चाचा देखिए पीचे रह चुके हैं अब लोग आगे निकल चुके हैं पास काईज फोड़ा दूरों फिर जंगल में बुशेंगे अभी हम लोग अपने केट्यम बेस बढ़ा रहे है गाईज यह केट्यम जा रहा है दोसों के स्पीड मैं गरीव उपने कुछा पुछा मैंने में अहीं से पर कटना है यही से हां बस गाईज इतना स्पीड केट्यम का है कि बहुच चुके हैं अम लोग ठीक है गाईज तो अब हम लोग जंगल वाली रास्ता में घुस रहे है यहां पर ढाको गुराते हैं तोड़ा सा स्पीड बढ़ा रहे हैं गाड़ी का यह 90 के स्पीड में जा रही है गाईज क्या बात है तो इसलिए हम लोग इतना जल्दी पहुच चुके हैं देख सकते हैं रास्ता का क्वालिटी कितना चुक्त यह टाटा कमपनी सरकारी रास् इतना अच्छा रास्ता है हमन सोरें द्वारा बनाएंगे रास्ता है तो गाइस ज्यादा मेहनत ना करते हुए हम पैदल ही जाएंगे हमारे केटियम ने जवाब दे दिया है बोल रहा है कि आराम से चलिए तो थे खार्टाब देखें उनका केटियम के विख से बिकार है और देखिए यह बीना तेल कर चलने वादी केटियम है केटियम लीजें आप लोगी सेहत का सेहत पाई सावी बच्छे लिगार देखिए पेड उड़ है हम बोले फ़र्स भुलोग है गाइस थोड़ा ध्यान दीजेगा चलते चलते बहुत दूर आ चुके हैं मैं वैसे स्वाइड बन चुके हैं गाइस रोड मिलिया हम लोग को अब आगे मिलेगी जल पड़ी देखिए गाउं का नेचर जाड़ी घर दुवार इतना बड़ा बिल्डिंग खाली नहीं है धन्बाद में कहीं नहीं है पुले जारखन का सबसे बड़ा बड़ा बिल्डिंग आपको यहां दिखेगा पजिस तरला 27 तरला तो इसका केटियों वालत खराप कर दिया है इतना अच्छा केटियों है तो बस चल रहे हैं अभी चले जा रहे हैं थोड़ा दूर में पहुच जाएंगे हमें पुछा है कि जनना इधर है आंटी वोली कि दर ही है हम पहली बार जा रहे हैं हमें भी कोई तुजुर्बा आज नहीं है इधर से जागा तो उपर जागा उपर जागा निचे जागा कि दर निचे देख करता हूँ आमीद भाई हाथ चड़ी में देखते गाइस कि बोड़ी इनका बोड़ी देखिए गाइस अरे यारी एक दिखा रहे हैं वीडियो पर बने रहे गाइस इंट्रेस्टिंग वीडिया आप दिखता रहेगा आगे बहुत मजाने वाला है रास्ता देखने गाइस आप लोग आएंगे तो हरा जाएंगे हम जानते हैं इसलिए हाँ कभी आप लोग आएं इधर अगर आएं तो तो दा कमेंट करिये सबस्क्राइब करें अब इसके अंदर जाएंगे देख सकते हैं वहाँ से थोड़ा थोड़ा नजारा दिख रहा होगा आप लोगारे गाईस इसके अंदर कैसे जाना है वहीं सोच रहे हैं तो अंदर बहुत Rep out ध opportun developments 1990 और देख gyज़े से शै के अंदर जमदेश काना है रहा है इस तो है ऊपैसे अनडर है समझने रहे हैं कि गैसे नहीं आयांगा कोई फिल्ष happy नहीं है तो वीडियो पर कंडिन नहीं लुट में रहे हैं और देख सकते गाइस इतना चि रास्ता है कि अभी हम लोग को उसके नीचे जाना है गाइस ने साइकल लेकर आईए साइकल चोड़ी बहुत तगड़ा होता है दर अब रसी बनवा दिये हैं नहीं नहीं आईगी होई छोड़ देंगे गाइस इसको आप लोग की लिए बस आप लोग दुचाल लाग सब्सक्राइब कर दान करना पर जागा तो देख सकते हैं कि हमारी केटियम उतर रही है धीरे-धीरे गाइस यह केटियम के साथ अमीद भाई लांचार चुक्त है कि केटियम अब आगे नहीं जा पाएगी रास्ता बहुत खराब है और केटियम का इतना अच्छा लुक होने के वज़े से यह नहीं बढ़ सकती है तो इसलिए हम लोग इसको यहीं कहीं बान उन देंगे आते टाइम गाइस ले जाएंगे तो उपे एंडिल फस रहा है केटियम का कि को हटाईए और यहां पर साइकिल गुसा दिजिए स्वरी केटियम ओ माइगाड एस केटियम लग गई है और हम लोग उस गुफा से आए हैं वो जो गुफा दिख रही है आपको चारो तरप का देख सकते हैं आप लोग यह आप लोग भी आज आज यह वीडियो में बने-बने तो हालत खराब है गाइस तो गाइस बस अभी और थोड़ा सा अंदर है तो जा रहे हैं बस वीडियो पर कंटीनि बने रही है और यह बस निकलने वाले हैं और परका कुछ दिख भी निरा गाइस तो बस गाइस हाप चड़ी देख रहा है अमित भाई का अभी तो और अंदर है गाइस लगे परका कि आप तो भाई झाल झाल कर दो पमेरफ बाल कि दिए स्टाआ लंद पाल आप यूर पाल कि दिए अध कर दो आप प्रिप्रेंट चाहर सेखेंगे आप टेंगे दीज दीते हैं अब मार्श भाश बाश जाए आप देख सेखेंगें जड़ेंगें आप उगेंगें प्राइब देखेंगें लुग जाए यह तो हो गिया बस तो फैनली गाइस हम लोग आ चुके जंगल से बाहर तुम लोग गलती से अगर नए हो तो सब्सक्राइब करो वो जो लाल वाला बटा ने उस पर अपने जीजाजी फैक के मारो या फूपा जी मुझे नहीं पता बस क्लिक हो जाना चाहिए अब मैं भी जा रहा हूं मुझे मुठिया पेलने जाना है बाई